एक सेलनी के लिए भाई भरकंग देशों को समालना काफी मुश्किर भरा कांगे। सेर एक जल भरे छीत्र में प्रिवेश करता है। और दूसरी यो बहसों को भी देखता है। सेर पानी के काफी अंदर आ चुका था। कुछ भैस चारा चलने में ब्यस्त हैं तो कुछ इस घिलखलाती दूप का आनंद ले रही है। और इन मैडम की सिर पर भी भैस का सिकार करने का बूद सवार हो जाता है। दोश्ति प्लीज हमें सपोर्ट करने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। सबी बफैलो इस सेली को यहां आते देख यहां से बूर्या बिश्तर बांद कर निकल लेती हैं। वाव वाव क्या बात है क्या बात है। बहुत बढ़िया। पीचा करती सेली एक भैस के बजड़े को पकड़ लीती है। बफैलो जी एक सेली को पीट पाट कर अर्यार खुराक देकर यहां से पतली गली से निकल लेती है। बड़ी चली थी मैडम भैस का सिकार करने। मिटायली गुजरी। विश्तो फ्रीज हमें सपोर्ट करने के लिए हमारे चैनल को सब्स्क्राइब कर दीजिए। अकेली सेली इस दर्ध को सहती हुई आज की रात को यही गुजारती है। चांदरी के साथ सूरो दय के समय सेली अपने साफकों की परचित पुकार को सुनती है। घैल सेली ने घैल होने के बाब दूद भी सेली ने उस पुकार का उतर गिया। और अपने साफकों के पास दोड़ी चली आई। और फिर सेमी अपने साफकों को गले लगाती है। दोस्तों अगर आपको ये मेरा छोटा सा मनुरंजक वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजी। आपका एक लाइक और सब्सक्राइब मेले बहुत कीमती है। मिलते हैं एक और नए वीडियो में तब तक के लिए थन्यवाद।